नमस्कार, भाई, रात के बज रहे हैं दो, और आप लोग के लिए एक बहुत ही बढ़िया उपोर्चुरिटी लेके आया हूँ मैं, इसलिए आपको इस समय बता रहा हूँ, हो सकता है ये वीडियो आपको सुबह मिलेगी, एक नोटिफिकेशन आया है, EPFO का सोचल सिक्यूरि के पोस्ट के लिए, स्पोस्ट की गेट पे 2400, यानि कि आपकी जो सैलरी होगी, वो लगबग 40 से 45 के बीच में होगी, लेवल 5 का जॉब है वो, और ग्रेजुएशन उसका मिनिमम क्वालिफिकेशन है, अच्छे से डिसकस करेंगे, पूरे वीडियो का अच्छे से देखना उसमें सारा कुछ देखने को मिलगा आपको, आपको ये बता दू कि 2023 बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आपके अपने जीवन में एक नौकरी को इंक्लूड करना है तो, 2023 में बहुत सारी वेकेंसी जाएंगी, अभी आगे MTS का आने वाला है, GD Constable का आने वाला है, CGL 2023 का को क्या करना एक नौकरी को पाने के लिए, और जल्दी से एक नौकरी ले लिए जैसा कि मैंने आपको बोला है कि मेरा इम यही है कि मुझे अपने ग्रूप में जितने बंदे हैं, Telegram के, सब को नौकरी दिलानी है, दूसरी बात यह है कि बहुत लोगों मुझे मैसेज कर रह रहे हैं कि आपने बोला था कि एक्जाम बहुत तीजी आएगा और इतना टफ एक्जाम आ गया इंटलिजिंस ब्यूरो का तो भाई मेरे से पूछ के तो इंटलिजिंस ब्यूरो ने पेपर बनाया नहीं है कि मैं बताओं आपको तो इस चीज के लिए तैयार रहना है आपको तैयार ही हमें सब वर्ष्ट के लिए करनी है ताकि अगर कुछ खराब हो तो आप उसो सर्वाइब कर सके सस्टेन कर सके वहां पर ठीक है तो लिए ज़्यादा भाई नहीं दूँगा स्टार्ट करते हैं EPFO के सिक्योर्टी सोसल सिक्योर्टी एसिस्टेंट के बारे में कंप अगर आप अपेरिंग हैं तब आप ये फॉर्म नहीं भर सकते हैं इसका ग्रेशन कंप्लीट हो चुका है फॉर्म के डेट से पहले अप्लिकेशन से पहले वही इस फॉर्म को भरने के इलिजिबल है सबसे इंपॉर्टन बात यह है कि सिर्फ इसमें एक ही एक्जाम है पहल पार कर चुके हैं अपना OBC और EWS और SCST का जो लगा के इस रेलिए इसक्रेशन लेता है वो ले सकते हैं इस फॉर्म को भरनने के लिए आपको 700 रुपे करना है जेनरल OBC और EWS के लोगों को 700 रुपे करना है और जो भी PWD और जितनी भी कैटेकरीज होती है इंक्लूडिंग पी मेले यानि कि लड़कियों को इसका 0 रुपे करना है मतलब 20 मार्ट से फॉर्म भरा जाएगा 27 अप्रैल तक एक महिने तक यह फॉर्म भरे जाएगा इसका मतलब यह है कि आपके पास बहुत ही अच्छा चांस है कि यह आपको एक महिन बोनस में मिल रहा है तयारी करने के क्योंकि जैसे ही फॉर्म करता होगा उसके अगले दो महिने में एक्जाम हो जाएगा मतलब कुल मिलाकर तीन महिना है आपके पास बहुत है आपके पूछी जाते हैं पार्च सब्जेक्ट रिजिनिंग मैक्स इंग्लिस जीकिजियस और कम्प्यूटर रिजिनिंग क्या आत जोंग four फीтор बिजिक। ने करते हैं था सब्जेक्ट ते तरुम कि पैराग्राफ्र हाते हैं उसके questions होते है पचास मतलब सबसे ज़यारेंड वेटीकिजिस इक्जाम में है वह ए इंग्लिस का ठीक है और जो मेरा सबसे मेरा चाँद के भाक जिनता आपको बिल्कुल नहीं करनी है। 50 question आएंगे 200 number का। और जो last subject है computer, computer के 10 question आएंगे 40 number के। मतलब कुल मिलाके आपके 150 questions आते हैं और 600 number का ही paper होता है। tier 1 ही 600 number का paper है जो आपका merit decide करता है। आपका जो भी merit decide होगा वो tier 1 के basis पे ही होगा। दूसरी चीज, सबसे important चीज है कि इसमें sectional cut-offs भी होते हैं। मतलब कि आपको हर subject को separately pass करना है और एक total cut-off भी होगा। मतलब कि आपको हर subject में अच्छा perform करना है। तो ये बात आपको ध्यान रखने है। ये था आपका एक exam, tier 1 का, या tier 1 आप कह लिए या एक ही tier है, इसका pattern, 1500 सवाल, 150 questions, 600 marks, 1500 सवाल, 600 number का, इसी पे आपका merit भी decide होगा। दूसरा इसका चरण है, tier 2 जो चरण है, वो है आपका skill test, skill test में होती है आपकी typing, typing क्या है, 35 words अगर आप English में type करते हैं, per minute होनी चाहिए, 30 words per minute अगर आप Hindi में type करते हैं, तो ये होना चाहिए, और ये totally qualifying in nature होता है, इसका कोई लेना देना नहीं है merit से, merit आपका सिर 1 पे बने अब जो मैं अगला वीडियो आपको ले आँगा, अगर आप मुझे इस वीडियो पे अच्छा response देंगे, तो अगला वीडियो में ले आँगा कि आपको पौन से book list follow करनी है, और strategy क्या रखनी है, अगले 3 में तक इसको follow करने के लिए, इस exam को crack करने के लिए, और साथ में त झो और संपनी है, और सकती सबक्सक आपदा है, और सकी ससती में देए, और सकी अझेख लिएगाने है, और सकी अटने केस लिएगे है